मुझे नौजवान पीडियों को ये पता होना चाहिए यही सिक्की में जहां पर शौरिय वीरों की गाथाएं भी लिखी गई है मुंबई से हम सुबे तीन मजे निकले अम दे धरगर में जाने का प्रयास करते हैं आप लोगों को मिलने का प्रयास करते हैं अवर्क टो क्रिए आवर्नेस अवाद अझाट आर कंवें अटे आ इंडियों में अटिया एंडियों कि उडिए लुटीर विए लुटीर विए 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 लिए लिए जाएं लिए। झाल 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 ये किलिंग पॉंग में ये मंगल वस्ती में हम सुएश गुरुंग की साथ खड़े हैं सुएश गुरुंग जिनके पिताजी ने इस हिंदुस्तान के लिए शहादत देने के पश्षात हिंदुस्तान को सुरक्षित रखने के लिए अपने प्राणों का बलिदान कर दिया आप देख रहे हो यहाँ पर की आजुबजु की परिस्तितियों में यह पूरा जंगल है और इस जंगल में यह छोटा सुएश गुरुंग जिसकी उम्र दस साल है चटवी कक्षा में पड़ता है इसने अपने पिताजी को तभी देखा ही नहीं था लेकिन पिछले कई वर्चों से इसी जंगलों में रहते हुए अपने देश के लिए कुछ करना है कुछ बनना है ऐसा सपना देखते हुए यह हमारा छोटा सा सैनिक सुएश गुरुंग यहाँ पर आज हमारे साथ ख़़ा है सुएश, how you feel staying in this area? you remember you have not seen father but you know your father was a warrior he was a hero so what you want to become in the life? I want to be an army you want to become an army army means you want to become one of the best soldier I'd say, अगले 10 साल तक अतरवा फांडेशन इसके उपर मेहनत करेंगे और इसको आगे चलके आर्मी में अफिसर बनाने के लिए हम सब लोग मिलके प्रयास करेंगे my name is Suyos Guru, my father was a soldier and a warrior, I also want to be a warrior great country like India believe in power, believe in protection believe in sacrifice if you have a wonderful voiceitos I want to like доб भूल न जाना भारत के लोगों इन वीरों की कुर्बानी भूल न जाना भारत के लोगों इन वीरों की कुर्बानी यूँ जान भी देदे हस हस के के मौत भी हो गए दिवानी भूल न जाना भूल न जाना इन वीरों की कुर्बानी झाल न जाना भारत के लोगों की कुर्बानी